नमस्कार क्रिकेट प्रेमियों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर, जहां हम लेकर आए हैं राजकोट में खेले जा रहे भारत और इंग्लैंड के बीच तीसरे टेस्ट मैच के दूसरे दिन का पूरा विश्लेषण। इस दिन को खास बनाया बेन डकेट की तूफानी पारी, अश्विन के 500वें टेस्ट विकेट और डेब्यूटेंट ध्रुव जुरेल के संयमित प्रदर्शन ने। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस रोमांचक दिन की कहानी। सबसे पहले भारतीय की पारी का विश्लेषण करते हैं। भारत ने दिन की शुरुआत की पांच विकेट पर 326 रन के स्कोर से। रविंद्र जडेजा, जिन्होंने पहले दिन शतक बनाया था, जल्दी ही जो रूट के शानदार गेंदबाजी पर आउट हो गए। उन्होंने 112 रनों की शानदार पारी खेली। इसके बाद ध्रुव जुरेल और रविचंद्रन अश्विन ने मिलकर 77 रनों की अहम साझेदारी की। डेब्यूटेंट जुरेल ने 46 रन बनाए, जबकि अश्विन ने 37 रनों की महत्वपूर्ण पारी खेली। जसप्रीत बुमराह ने भी 26 रनों का योगदान दिया। इंग्लैंड की गेंदबाजी में मार्क वुड ने सर्वाधिक चार विकेट लिए, जबकि रेहान अहमद ने दो महत्वपूर्ण विकेट अपने नाम किए। अब बात करते हैं इंग्लैंड की पारी की। इंग्लैंड की शुरुआत बेन डकेट की शानदार शतकीय पारी से हुई, जिन्होंने मात्र 88 गेंदों में शतक जमाया, जो कि भारत में किसी इंग्लैंड के बल्लेबाज द्वारा सबसे तेज शतक है। उनकी इस पारी ने इंग्लैंड को 35 ओवर में 207 बटा दो तक पहुंचा दिया। ओली पोप ने भी उनतालीस रनों का योगदान दिया, लेकिन मोहम्मद सिराज ने उन्हें पवेलियन वापस भेज दिया। रविचंद्रन अश्विन के लिए यह दिन ऐतिहासिक रहा क्योंकि उन्होंने अपना 500वां टेस्ट विकेट लिया। दोस्तों, rajkot test के दूसरे दिन ने क्रिकेट प्रेमियों को बहुत कुछ दिया। बेन डकेट की तूफानी पारी, अश्विन का ऐतिहासिक मील का पत्थर और डेब्यूटेंट ध्रुव जुरेल का संघर्ष, यह सब कुछ इस दिन को खास बनाता है। इंग्लैंड अभी भी भारत से 238 रन पीछे है, लेकिन उनके पास आठ विकेट बाकी हैं। आगे का खेल कैसा होगा, यह देखना बहुत ही रोमांचक होगा। इस विश्लेषण को यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको यह विश्लेषण पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।